So learning in this chapter we will learn about inline style, text properties, font properties and we will also learn about margin border. ठीक है, इन टॉपिक्स के बारे में इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं ये सारे टॉपिक्स। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को और डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के टॉपिक्स को। Okay, so firstly we will discuss what is CSS. CSS को डिस्कस कर लेते हैं कि CSS है क्या चीज़ ये। Okay, so CSS stand for cascading style sheet. ठीक है, CSS की ये फुल फॉर्म होती है कैस्केडिंग स्टाइल शीट, यहाँ भी लिख रखी है मैंने। ठीक है, तो ये इसकी फुल फॉर्म हो गई। So CSS makes it easier to enhance the look of the different element on a web page. It is a style sheet that provides a set of style rules for defining the layout of HTML document. It defines a structure and scheme or presentation for the website. ठीक है, तो देखिए CSS का क्या यूज होता है। CSS को यूज करते हैं हम वेब पेज को एनहांस करने के लिए, जो वेब पेज का लुक है उसको एनहांस करने के लिए, या आप कह सकते हैं जो वेब पेज होता है उसको और अट्रैक्टिव बनाने के लिए यूज करते हैं हम CSS को। ठीक है, जो भी वेब पेज आप बनाते हैं with the help of HTML, उन्हीं को हमें और अट्रैक्टिव करना हो, उनका जो अपीयरेंस है, उनका जो आउटलुक है वो और अच्छा करना हो अगर हमें, तो उसके लिए यूज करते हैं हम CSS, cascading style sheet. I hope आपको समझ में आ रही होगी इतनी चीज़। अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा है तो देखिए मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ आपको, उसको ध्यान से समझिएगा आप। जैसे कि आपको किसी पार्टी में जाना है, तो पार्टी में जाने से पहले क्या करते हैं आप, अपने आप को ड्रेसअप करते हैं, मतलब न्यू कपड़े पहनते हैं आप, और कपड़े पहनने के बाद आप ऑलमोस्ट तैयार हो जाते हैं। ठीक है, पार्टी में जाने के लिए आप बिल्कुल रेडी हो जाते हैं। लेकिन उसके बाद में आप अपने ऊपर बहुत सारी चीज़ें अप्लाई करते हैं, जैसे कि क्या है, अपने बाल को आप कॉम करते हैं, ठीक है, या फिर बालों में बहुत सारे लोग जेल लगाते हैं, और बहुत सारे लोग अपने फेस पर क्रीम को भी अप्लाई करते हैं, जिससे कि वो और अट्रैक्टिव लगे, मतलब जो उनका फेस है वो ज़्यादा ग्लो करे, लोगों को ज़्यादा अच्छा लगे, तो लोग देख के कहें कि वाह कितना अच्छा लग रहा है ये पर्सन, ठीक है, कितना अट्रैक्टिव लग रहा है। तो क्या मतलब आप सिंपली कपड़े पहन के तैयार हो गए थे, लेकिन आपने क्या करी, एक्स्ट्रा फॉर्मेटिंग अप्लाई करी, मतलब एक्स्ट्रा चीज़ें अपने ऊपर अप्लाई करी जिससे कि आप और ज़्यादा अट्रैक्टिव दिख सकें, जिससे कि लोग देख के जो है वो आपको अट्रैक्ट हो। ठीक है, तो सिमिलरली यहाँ पे क्या है, देखिए HTML से हम वेब पेज को क्रिएट कर लेते हैं, लेकिन वेब पेज को अगर हमें और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाना है, जो वेबसाइट है हमारी उसके वेब पेज को अगर हम और अट्रैक्टिव बनाते हैं, उसका डिज़ाइन जो है वो और अच्छा हमें करना है, तो उसके लिए यूज़ करते हैं हम सिंपली CSS। I hope आपको इतनी चीज़ समझ में आ गई होगी, बहुत सिंपल टर्म में मैंने आपको समझा दी है। ठीक है, अब हो सकता है बहुत सारे लोगों का HTML का कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो, तो एक बेसिक सा इंट्रोडक्शन HTML का डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि आपको HTML के बारे में थोड़ा आइडिया लग जाए। ओके, क्योंकि आपकी बुक में HTML का इंट्रोडक्शन नहीं दे रखा है, क्योंकि इन्होंने यहाँ पे बोल रखा है, देखिए मैं दिखा देता हूँ आपकी बुक में क्या दे रखा है। आपकी बुक में यहाँ पे बोल रखा है कि आपने प्रीवियस क्लास में जो है HTML के बारे में पढ़ चुके हैं आप, ठीक है, और CSS के बारे में भी थोड़ा बेसिक आप पढ़ चुके हैं, तो अब आपको इस चैप्टर में CSS के बारे में और नॉलेज दी जाएगी। ठीक है, तो इसीलिए मैं आपको HTML का थोड़ा इंट्रोडक्शन पार्ट बता देता हूँ, जिससे कि आप CSS को ईजिली समझ पाएंगे। ओके, तो बात करते हैं HTML की कि HTML क्या है, what is HTML।
HTML stand for hyper text markup language, ठीक है, ये HTML की फुल फॉर्म होती है hyper text markup language. It is a markup language which is use to create web pages, ठीक है। तो HTML क्या है, एक मार्कअप लैंग्वेज है जिसका यूज करते हैं हम वेब पेजेस को क्रिएट करने के लिए। अब देखिए वेब पेज का मतलब क्या है, वेब पेज के बारे में सभी को पता होगा। जो भी आप वेबसाइट विजिट करते हैं, कोई भी वेबसाइट ले लीजिए, जो भी वेबसाइट का पेज होता है उसका हम वेब पेज बोलते हैं। तो वो वेब पेज जो है वो HTML की हेल्प से ही बनाए जाते हैं, मतलब HTML में कोडिंग की जाती है और उसकी हेल्प से वेब पेज को डिजाइन किया जाता है, ठीक है। और उस वेब पेज को और अट्रैक्टिव बनाना हो तो उसके लिए यूज़ करते हैं हम CSS, ठीक है। आई होप आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। अब देख लेते हैं HTML web page का बेसिक स्ट्रक्चर, कि किस तरीके से HTML web page को बनाते हैं। ओके, तो देखिए ये होता है हमारा HTML का basic structure. Okay, HTML tag लगाते हैं, फिर हेड टैग लगाते हैं। अगर आप लोगों ने पिछले साल HTML को पढ़ा होगा और अगर आप लोगों को याद होगा तो आप इसको इजीली समझ पाएंगे। सबसे पहले HTML tag को लगाते हैं, ये बताता है कि आपका HTML document start हो रहा है। फिर हेड, ठीक है, उसके बाद में टाइटल, और टाइटल में आप दे सकते हैं जो भी टाइटल आप देना चाहते हैं वेब पेज का वो यहाँ लिख सकते हैं। फिर टाइटल को क्लोज कर देते हैं, हेड को क्लोज कर देते हैं, फिर बॉडी स्टार्ट करते हैं। और बॉडी में रहता है आपका वो कॉन्टेंट जो भी आप चाहते हैं वेब पेज पर डिस्प्ले हो, ठीक है, जो भी यहाँ लिखेंगे वो वेब पेज पर आपके डिस्प्ले होगा। इसके बाद बॉडी क्लोज कर देते हैं और HTML close कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद में इसको फाइल को सेव कर देते हैं। तो इसका एक वेब पेज मैं आपको बना के दिखा देता हूँ जिससे कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैंने नोटपैड को ओपन कर लिया और नोटपैड के अंदर जो HTML कोड है वो लिख दिया मैंने, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, HTML लिखा है, सिंपली हेड लिखा है, फिर टाइटल लिखा है और टाइटल के अंदर मैंने वेब पेज का टाइटल डाल दिया है। ये मेरे वेब पेज का टाइटल रहेगा, ठीक है। फिर टाइटल को क्लोज करा है, हेड को क्लोज करा है, फिर बॉडी को स्टार्ट किया है और बॉडी के अंदर मैंने लिख दिया कि मेरे वेब पेज पे क्या डिस्प्ले हो, hello welcome to my web page, ठीक है। ये कंटेंट डिस्प्ले हो जाए वेब पेज पे। फिर इसके बाद में बॉडी क्लोज कर दिया, फिर HTML close कर दिया है, ठीक है। तो इसको मैं सेव करके और चला के दिखा देता हूँ आपको, देखिए, ठीक है। मैंने यहाँ पे फोल्डर बना रखा है, इसके अंदर सेव कर देता हूँ मैं। सपोज मैं इसका नाम देता हूँ वन, और इसके बाद में हमें लगानी पड़ती है यहाँ पे एक्सटेंशन डॉट HTML, ठीक है। ये हमें लगानी होती है डॉट HTML, वरना हमारा जो वेब पेज है वो HTML में कन्वर्ट नहीं होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सेव कर देता हूँ और सेव करने के बाद इस फोल्डर को ओपन कर लेता हूँ जहाँ पे मैंने फाइल को सेव करा है। तो देखिए इस लोकेशन में मैंने उस फाइल को सेव करा था, जो HTML file थी उसको यहाँ सेव करा था, ठीक है। तो वो देखिए मेरी फाइल यहाँ पे आ गई है वन डॉट HTML के नाम से। ओके, तो इस फाइल को ओपन करता हूँ, ठीक है। जो मैंने कंटेंट डाला था वो यहाँ पर देखिए डिस्प्ले हो गया है, hello welcome to my web page, ठीक है। ये डिस्प्ले हो गया है। इसको देखो मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, अब आपको दिख रहा होगा hello welcome to my web page. Okay, ये डिस्प्ले हो गया है। जो भी आप बॉडी के अंदर डालेंगे वो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। ओके, तो अब देखिए वेब पेज की तरह आ रहा है हमारा। जिस तरीके से आप वेबसाइट को ओपन करते हैं उस तरीके से देखिए वेब पेज की तरह दिख रहा है यहाँ पे। तो इसी तरीके से वेबसाइट के वेब पेज बनाए जाते हैं। अभी देखिए इस वेब पेज में थोड़ा सा कंटेंट और डाल के दिखाता हूँ मैं आपको यहाँ पे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैंने कुछ और कंटेंट डाल दिया और कुछ और टैग को अप्लाई कर दिया यहाँ पे। देखिए कौन कौन से टैग अप्लाई कर रहे हैं मैंने, आपको दिखा देता हूँ मैं। देखिए सबसे पहले मैंने अप्लाई करा है एच वन और एच वन के अंदर मैंने लिखा है सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है। ये मेरी एच वन हेडिंग हो गई, इसको यहाँ पे क्लोज कर दिया। ओके, इसके बाद में एच आर लिखा है। एच आर का मतलब होता है एक लाइन को ड्रॉ करना, ठीक है। अगर आप वेब पेज पर कोई लाइन ड्रॉ करना चाहते हैं तो उसके लिए एच आर टैग को यूज़ करते हैं, ठीक है। तो एक लाइन ड्रॉ हो जाएगी। उसके बाद में आएगा आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, जो कि हमारा एच टू हेडिंग है, ठीक है। और एच टू का साइज जो होगा वो एच वन से कम रहेगा, ठीक है। इसके बाद में पैराग्राफ टैग को लगाया और उसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम को एक्सप्लेन कर दिया है। फिर यहाँ पे पैराग्राफ टैग को क्लोज कर दिया है। ओके, अब देखिए इस पेज को मैं सेव करता हूँ कंट्रोल एस से, ठीक है, सेव कर दिया। और अब मैं वेब पेज को ओपन करता हूँ तो देखिए क्या डिफरेंस आएगा। तो देखिए अगेन उस फोल्डर में आ गया हूँ मैं, और यहाँ पे देखिए मेरा वेब पेज है वन डॉट HTML, ठीक है, तो इसको दोबारा से ओपन करता हूँ मैं, ठीक है, देखिए ओपन हो गया है। तो यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, जो पहले हमने लिखा था hello welcome to my web page, वो आ रहा है हमारा, ठीक है। इसके बाद मैंने सिस्टम सॉफ्टवेयर लिखा था और ये हेडिंग बना तो इसलिए इसका साइज ज़्यादा बड़ा आ रहा है। इसके बाद मैं एक लाइन ड्रॉ करी थी, एक लाइन आ गई हमारी। इसके बाद में हमने लिखा था ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, तो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम आ गया है जो कि हमने एच टू हेडिंग में अप्लाई करा था। उसके बाद में हमने पैराग्राफ लगाया तो हमारा एक पैराग्राफ आ गया है, ठीक है। इस तरीके से हमारा कंटेंट आ रहा है। अब ये वेब पेज इस तरीके से हमारा डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। HTML की हेल्प से हमने ये वेब पेज बना दिया है, ठीक है, इसमें कंटेंट भी है। तो आई होप आप लोगों को HTML and web page का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब देखते हैं किस तरीके से वेब पेज को और अट्रैक्टिव बना सकते हैं with the help of CSS, ठीक है। तो आपके इस चैप्टर में दे रखा है इनलाइन CSS के बारे में, ठीक है। ये चैप्टर जो है वो पूरा इनलाइन CSS के बारे में है कि इनलाइन CSS को किस तरीके से अप्लाई करते हैं। इनलाइन CSS जो है वो CSS को अप्लाई करने का एक तरीका है। इसके अलावा दो और तरीके होते हैं, इंटरनल एंड एक्सटर्नल, जो कि आपके इस चैप्टर में नहीं है। तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे इनलाइन CSS को। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं इनलाइन CSS क्या होती है और उसके बाद में देखते हैं इसको किस तरीके से अप्लाई करेंगे। ओके, तो चलिए बात करते हैं इनलाइन स्टाइल की कि इनलाइन CSS क्या होती है। So inline style is one of the method used to apply CSS on the elements of a web page. In this method, style declaration is given with each individual element with the help of style attribute. तो देखिए इनलाइन स्टाइल भी मैंने जैसे आपको बताया, ये भी एक मेथड है CSS को अप्लाई करने का, ठीक है। और इसमें हम क्या करते हैं, हर एलिमेंट के अंदर CSS को अप्लाई करते हैं, मतलब जो एलिमेंट्स होंगे उनके अंदर आपको डिक्लेरेशन देनी होगी, ठीक है। ये मेथड है जिसमें कि आपको हर एलिमेंट के अंदर इंडिविजुअली आपको CSS को डिफाइन करना पड़ेगा और इसके लिए यूज करते हैं हम स्टाइल एट्रीब्यूट। सपोज कि देखिए मैंने ये पैराग्राफ टैग लगाया है, इस तरीके से मैंने पैराग्राफ टैग लगाया अपने डॉक्यूमेंट में, ठीक है, और मुझे इसमें CSS को अप्लाई करना है। तो CSS मैं इसमें किस तरीके से अप्लाई करूंगा, देखिए यहाँ पे क्या करूंगा, मैं पी लिख दूंगा इस तरीके से, ठीक है, और इसके बाद मैं लिखूंगा स्टाइल। स्टाइल जो होगा वो मेरा एट्रीब्यूट इसके साथ में रहेगा, ठीक है, इस तरीके से स्टाइल एट्रीब्यूट रहेगा। और इसके बाद मैं इक्वल का साइन लगा के मैं इसके अंदर जो भी CSS अप्लाई करना चाहता हूँ वो यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा एंड उसके बाद में वो CSS मेरी इस टैग पे अप्लाई हो जाएगी। मतलब जो एलिमेंट है, एलिमेंट और टैग में कंफ्यूज मत होना, एलिमेंट को ही टैग बोलते हैं, ठीक है। तो इस पर अप्लाई हो जाएगी हमारी CSS। इस तरीके से आप इसमें CSS अप्लाई करते हैं। ये होता है हमारा इनलाइन CSS, मतलब जो भी आपका टैग है उसमें आपको CSS को डिक्लेयर करना पड़ता है, ठीक है। हर टैग के अंदर आपको इंडिविजुअली कोड को लिखना पड़ेगा कि आप इस टैग में ये CSS अप्लाई करना चाहते हैं। ओके, तो इसे हम बोलते हैं इनलाइन CSS। I hope आपको इतनी चीज़ समझ में आ रही होगी। And this is not an efficient use of style sheet as the declaration is to be repeated every time even if the same effect is to be used by the some other element in the document. मतलब क्या है, जो इनलाइन स्टाइल है, ये जो तरीका है अप्लाई करने का CSS को, इसको ज़्यादा अच्छा नहीं माना जाता, मतलब कि ये एफिशिएंट वे नहीं है CSS को अप्लाई करने का, क्योंकि इसमें देखिए क्या है, अगर आपको सेम इफेक्ट दूसरे एलिमेंट में अप्लाई करना हो तो आपको क्या करना होगा, सेम कोड को रिपीट करना होगा। मान लो मेरे पास में यहाँ पे देखिए एच वन है एक, ठीक है, टैग मेरे पास में एच वन है, और मान लीजिए एक मेरे पास में एच टू है इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से मैंने डॉक्यूमेंट में एच टू लगा रखा है और मान लीजिए मेरे पास में पैराग्राफ टैग है इस तरीके से, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ इन तीनों के कलर को चेंज करना, मतलब जो टेक्स्ट इफेक्ट होगा उसके कलर को चेंज करना चाहता हूँ। तो मुझे इन तीनों टैग में अलग अलग CSS को डिफाइन करना पड़ेगा, जिसमें कि मैं स्टाइल एट्रीब्यूट को यूज़ करूंगा, मतलब इन सब में स्टाइल एट्रीब्यूट को लगाऊंगा और उसके बाद में जो भी CSS मुझे अप्लाई करनी होगी वो लिखूंगा। सपोज अगर मुझे कलर को चेंज करना है तो मुझे तीनों में कलर को डिफाइन करना पड़ेगा। तो इसीलिए इसको इफिशियंट तरीका नहीं माना जाता है CSS को अप्लाई करने का। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन आपका पूरा चैप्टर ये इनलाइन CSS के ऊपर ही है, तो इसमें आपको इनलाइन CSS ही पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए इनलाइन CSS को प्रैक्टिकली एग्जाम्पल की हेल्प से समझ लेते हैं, ठीक है, जिससे कि आपको क्लियरली समझ में आए कि इनलाइन CSS को किस तरीके से अप्लाई करते हैं। ओके, तो देखिए मैं नोटपैड में आ चुका हूँ और ये हमने वेब पेज क्रिएट करा था, उसी का ये कोड है जो मैंने आपको करके दिखाया था HTML का वेब पेज। तो मैं ऐसा करता हूँ, इसी में CSS को अप्लाई करके आपको दिखाता हूँ कि इनलाइन CSS किस तरीके से अप्लाई करते हैं। ओके, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे, इसके लिए मैं इस कोड को कॉपी कर लेता हूँ और मैं इसमें नोटपैड में ना करके इसके लिए नोटपैड प्लस प्लस को यूज़ करूँगा, ठीक है। आप चाहो तो नोटपैड में भी कर सकते हो, लेकिन मुझे नोटपैड प्लस प्लस ज़्यादा अच्छा लगता है, जिसमें कि कॉपी वगैरह करने में प्रॉब्लम नहीं होती है। अगर इसमें कॉपी कर दो कुछ भी प्रॉब्लम हो जाए तो अंडो करने में नोटपैड में प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है, ज़्यादा बार अंडो नहीं होता है। तो मैं यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ नोटपैड प्लस प्लस को। मैं नोटपैड प्लस प्लस को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। ये रहा नोटपैड प्लस प्लस, इसको ओपन कर लेता हूँ मैं, ठीक है। तो देखिए नोटपैड प्लस प्लस ओपन हो गया है। इस तरीके से नोटपैड प्लस प्लस की विंडो होती है, देखने में सेम ही है, नोटपैड की तरह ही है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है। आप नोटपैड में भी वही काम कर सकते हो, यहाँ पे भी कर सकते हो। बस मैं कॉपी पेस्ट की वजह से यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, जिससे कि मुझे प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। अगर मैं कुछ अंडो कर दूँ तो बाद में प्रॉब्लम ना हो, बार बार मुझे टाइप करना ना पड़े, इसलिए मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। ओके, तो चलिए मैं यहाँ पे करके दिखा देता हूँ किस तरीके से करेंगे। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, न्यू फाइल ओपन कर लेता हूँ और वही कोड मैं पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे। ये देखिए पूरा कोड आ गया है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे मैं एंटर कर देता हूँ, ठीक है, इस तरीके से एंटर कर देता हूँ। ओके, अभी मेरा ठीक दिख रहा है। अब मैं इस फाइल को सेव कर देता हूँ, सेव एज करता हूँ और इसको मैं सेव करता हूँ डेस्कटॉप पे, ठीक है। और यहाँ पे वेब पेज का नाम देता हूँ सपोज one dot H T M L, ठीक है। सेव करता हूँ इसको, ठीक है। देखिए सेव करा तो इस तरीके से इसका इंटरफेस चेंज हो गया है, ठीक है। तो ये थोड़ा दिखने में भी अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो इसको मैंने सेव कर दिया है। अब मैं उस वेब पेज को आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो देखिए डेस्कटॉप पे ही आ गया है मेरा वेब पेज, ठीक है। जो मैंने वेब पेज सेव करा था वो ये आ गया है। इसको ओपन करके दिखा देता हूँ मैं आपको। तो देखिए सेम कंटेंट आ रहा है वेब पेज पे, जो कंटेंट मैंने आपको पहले दिखाया था सेम आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो अब इसमें अप्लाई करते हैं CSS को। ओके, तो CSS को अप्लाई करने के लिए क्या करेंगे, नोटपैड प्लस प्लस को ओपन करता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या करूँगा, सपोज मैं एच आर टैग में CSS को अप्लाई करना चाहता हूँ। देखिए अभी क्या हो रहा है, एच आर टैग वाला दिखा देता हूँ आपको किस तरीके से आ रही है लाइन, ठीक है। इस तरीके से देखिए लाइन आ रही है। अब इसमें CSS अप्लाई करूँगा मैं। तो CSS अप्लाई करने के लिए क्या करूँगा, यहाँ पे लिखूंगा मैं स्टाइल, ठीक है, क्योंकि हम लगाते हैं स्टाइल एट्रीब्यूट को CSS को अप्लाई करने के लिए, ठीक है। तो स्टाइल लिख दिया मैंने। इसके बाद मैं इक्वल का साइन लगाऊंगा एंड इसके बाद मैं बताऊंगा यहाँ पे कि मुझे क्या चेंजेस करने हैं। तो सपोज जो मेरी लाइन है उसकी मैं विड्थ कम करना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, विड्थ और इसके बाद यहाँ कॉलन लगाऊंगा और कॉलन लगाने के बाद मैं बताऊंगा कितनी विड्थ मुझे यहाँ पे रखनी है। तो सपोज मैं चाहता हूँ इसकी फिफ्टी परसेंट रखना, ठीक है, तो मैं यहाँ पर देता हूँ फिफ्टी परसेंट, ठीक है, परसेंट का साइन लगा देता हूँ। इसके बाद में यहाँ पे लगाते हैं सेमी कॉलन, ठीक है, एंड सेमी कॉलन लगाने के बाद में यहाँ पे इसकी हाइट भी चेंज कर देता हूँ और हाइट सपोज मैं इसकी कर देता हूँ नाइन्टी पिक्सल, ठीक है, हाइट को हम पिक्सल्स में देते हैं तो पिक्सल कर दिया मैंने यहाँ पे इस तरीके से। ओके, इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेमी कॉलन लगाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे देखिए मिस्टेक हो गई है, यहाँ पे इक्वल का साइन नहीं आएगा, यहाँ पे आता है कॉलन, ठीक है, इस तरीके से कॉलन आएगा। और एक चीज़ और रह गई यहाँ पे, देखिए यहाँ पे रहेगा आपका डबल कोट लगा हुआ, ठीक है, जब स्टार्ट करेंगे तो डबल कोट इस तरीके से आएगा एंड इसके बाद में लास्ट में हम डबल कोट को क्लोज कर देते हैं, यहाँ पे क्लोज हो जाएगा, इस तरीके से रहेगा, ठीक है। तो अभी इतनी फॉर्मेटिंग रहने देते हैं और चेक करते हैं अपने वेब पेज को कि क्या इफेक्ट उसके अंदर चेंज हुआ है, ठीक है। एच आर टैग के अंदर ही चेंजेस करे हैं हमने, तो इसका मतलब क्या है, जो लाइन है उसमें चेंजेस आए होंगे। तो इसको ओपन करता हूँ दोबारा से, तो यहाँ पे देखिए जो लाइन आ रही थी उसकी जो विड्थ है वो देखिए कम हो गई है, विड्थ कम हो गई है और जो हाइट है उसकी देखिए बढ़ गई है। ये हाइट देखो इसकी बढ़ गई है, ठीक है, यहाँ से देखो पूरी आपको हाइट बढ़ी हुई दिख रही होगी, ठीक है। इस तरीके से नहीं दिख रहा तो मैं इसके अंदर कलर फिल कर देता हूँ तो आपको अच्छे से दिख पाएगा। यहाँ पे मैं इसको क्लोज करता हूँ और दोबारा जाता हूँ नोटपैड फाइल में और यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ बैकग्राउंड कलर, ठीक है। तो यहाँ पे लिखता हूँ बैकग्राउंड, बैकग्राउंड और इस तरीके लगाएंगे हाइफन और इसके बाद में लिखेंगे आप कलर, ठीक है। देखिए यहाँ पे नोटपैड प्लस प्लस में एक एडवांटेज ये भी यहाँ पे आपको सजेस्ट करता रहता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ बैकग्राउंड कलर, इसके बाद में कॉलन लगाएंगे और कलर का नाम दे देंगे। सपोज मैं देना चाहता हूँ यहाँ पे रेड और इसके बाद लगाऊंगा सेमी कॉलन, ठीक है। इसको सेव कर देता हूँ कंट्रोल एस से और अब चेक करते हैं उस वेब पेज को कि क्या चेंजेस हुए। देखिए यहाँ पर उसके अंदर कलर फिल हो गया, ठीक है। तो देखिए हमने क्या करा, जो लाइन थी हमारी उसकी हमने विड्थ कम कर दी, विड्थ का मतलब है ये चीज़ हमने कम कर दी, और देखिए जो हाइट थी उसकी हमने वो बढ़ा दी है, ठीक है। जो हाइट है देखिए यहाँ पे काफ़ी बड़ी हो गई है इसकी हाइट, ठीक है, और उसके अंदर हमने कलर को भी फिल कर दिया। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे CSS को अप्लाई कर दिया है। मतलब क्या हुआ, जो एच आर टैग है हमारा उसमें हमने CSS को अप्लाई कर दिया। देखिए यहाँ पे एच आर टैग में हमने CSS को अप्लाई कर दिया है। ओके, इसी तरीके से अगर आप चाहो तो पैराग्राफ टैग में भी अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे भी आपको क्या करना होगा, स्टाइल लिखना होगा, ठीक है। स्टाइल लिख दूंगा मैं, इक्वल लगाऊंगा, फिर क्या करूंगा मैं दोबारा से यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा को ओपन करूंगा एंड इसके बाद में सपोज मुझे चेंज करना है कलर, तो मैं लिख देता हूँ कलर, ठीक है, और इसके बाद मैं लगाता हूँ कॉलन और कलर का नेम दे दूंगा मैं, ठीक है। तो मैं सपोज चाहता हूँ ब्लू करना, ब्लू कलर चाहता हूँ मैं, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ सेमी कॉलन लगाऊंगा और जो डबल कोट है उसे क्लोज कर दूंगा, ठीक है। इस तरीके से मैंने क्लोज कर दिया, इसे सेव करता हूँ और वेब पेज को दोबारा से ओपन करके देखते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे ब्लू कलर अप्लाई हो गया है, ये देखिए इस पैराग्राफ पे ब्लू कलर अप्लाई हो गया है। ओके, तो इस तरीके से हम अप्लाई करते हैं इनलाइन CSS को। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से इनलाइन CSS को अपने HTML डॉक्यूमेंट में आप अप्लाई कर सकते हैं। जब भी आपको इनलाइन CSS को अप्लाई करना होगा तो जितने भी टैग हैं उनमें आपको इंडिविजुअली CSS को अप्लाई करना पड़ेगा। मतलब आपको स्टाइल को लगाना होगा, उसके बाद में जो भी आप फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं वो आपको अप्लाई कर देनी होगी। मतलब जो भी CSS आप अप्लाई करना चाहते हैं वो आपको लिख देना है, तो वो उस टैग पे अप्लाई हो जाएगी। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि इनलाइन CSS को किस तरीके से अप्लाई करते हैं।
तो चलिए अब बात करते हैं टेक्स्ट प्रॉपर्टीज़ की, ठीक है, कि मतलब इनलाइन CSS जब अप्लाई करेंगे तो उसमें कौन कौन सी टाइप की टेक्स्ट प्रॉपर्टीज़ आप अप्लाई कर सकते हैं, उनको देखते हैं। ओके, तो देखिए टेक्स्ट प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। Text properties in cascading style sheet provide various formatting options to style the text in a web page. तो टेक्स्ट प्रॉपर्टी जो है वो स्टाइल शीट में आपको बहुत सारे फॉर्मेटिंग ऑप्शन प्रोवाइड करते हैं, जिसके हेल्प से आप जो टेक्स्ट ना वेब पेज पर उनको फॉर्मेट कर सकते हैं। उनकी फॉर्मेटिंग करने के लिए यूज करते हैं हम टेक्स्ट प्रॉपर्टीज को। ओके, तो हम डिस्कस करने वाले हैं वेरियस टाइप की टेक्स्ट प्रॉपर्टीज को। ओके, तो चलिए डिस्कस करते हैं कौन कौन सी टाइप की टेक्स्ट प्रॉपर्टीज होती हैं। Okay, so first text property we have text align. तो देखिए इस प्रॉपर्टी का काम क्या होता है, this property is generally applied to a block of text, it can be heading और paragraph. It is used to set horizontal alignment of the text inside the block. ठीक है, तो टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी का काम क्या होता है, ये टेक्स्ट को अलाइन करने के लिए होती है। मतलब जो भी आपका पैराग्राफ है, कोई हेडिंग है, उसको आपका अलाइनमेंट करना है, लेफ्ट राइट अगर आपको अलाइनमेंट करना है तो उसके लिए यूज करेंगे हम टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी को। ओके, तो देखिए इसका सिंटैक्स देख लेते हैं किस तरीके से इसको अप्लाई करते हैं। तो देखिए यहाँ पे सिंटैक्स में क्या है, टेक्स्ट अलाइन लिखेंगे आप, उसके बाद में वैल्यू देंगे, और वैल्यू क्या क्या हो सकती है, लेफ्ट हो सकती है, राइट हो सकती है, सेंटर हो सकती है, फिर जस्टिफाई हो सकती है। ठीक है, ये वैल्यू आप यहाँ पे लिख देंगे तो क्या होगा, वो टेक्स्ट जो होंगे वो इसके अकॉर्डिंग अलाइन हो जाएंगे वेब पेज पे। ओके, तो चलिए प्रैक्टिकली इसको करके दिखा देता हूँ आपको जल्दी से। तो देखिए यहाँ पे नोटपैड प्लस प्लस को ओपन कर लिया है मैंने अगेन, और ये हमारा कोड ऑलरेडी है इसके अंदर। ठीक है, तो सपोज क्या है, यहाँ पे देखिए जो एच वन है, एच वन हेडिंग है, इसको मुझे अलाइन करना है। ठीक है, इसका पहले मैं चला के दिखा देता हूँ आपको वेब पेज, जिससे कि आपको कंफ्यूजन ना हो। देखिए यहाँ पे इसको चलाता हूँ मैं, देखिए तो एच वन में सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो कि हमारा लेफ्ट में है अभी। ठीक है, तो इसको अलाइन करते हैं हम सेंटर में, यहाँ पे करते हैं। ओके, तो चलिए करते हैं इसको किस तरीके से करेंगे। देखिए इसको करने के लिए यहाँ पे लिखूंगा मैं स्टाइल, ठीक है, इसके बाद मैं लिखूंगा यहाँ पे टेक्स्ट अलाइन, अलाइन, ठीक है, टेक्स्ट अलाइन लिख दिया मैंने। इसके बाद मैं यहाँ पे कॉलन लगाऊंगा और कॉलन लगाने के बाद मैं दूंगा वैल्यू, और वैल्यू में क्या हो सकती है, लेफ्ट राइट सेंटर या फिर जस्टिफाई। ठीक है, तो यहाँ पे दूंगा सेंटर, और सेंटर देने के बाद में यहाँ पे लगा दूंगा मैं सेमी कॉलन, और इसके बाद मैं कर दूंगा इन्वर्टेड कॉमास को क्लोज। ठीक है, यहाँ पे मैंने इन्वर्टेड कॉमा स्टार्ट भी नहीं करे हैं तो पहले स्टार्ट कर लूंगा। यहाँ पे इक्वल का साइन भी रह गया है, इक्वल का साइन लगेगा, फिर इन्वर्टेड कॉमा लगेंगे। ठीक है, इस तरीके से रहेगा। अब मैं कर देता हूँ इसको सेव, और अब मैं उस वेब पेज को ओपन करता हूँ। ये रहा हमारा वेब पेज, ओपन करता हूँ तो देखिए सिस्टम सॉफ्टवेयर जो है वो आपका सेंटर में आ गया है। ओके, तो यही काम होता है टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी का। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अगर आपको राइट करना है तो आप राइट दे दीजिए वहाँ पे, अगर आपको लेफ्ट करना है तो लेफ्ट दे दीजिए, ठीक है, सेंटर करना है तो आप सेंटर दे दीजिए। ठीक है, जो भी आपको करना है वो आप यहाँ पे लिख देंगे। ठीक है, लेफ्ट राइट सेंटर या फिर जस्टिफाई, जो भी आप चाहते हैं वो यहाँ पे लिख देंगे। ओके, तो आई होप आपको टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी समझ में आ गई होगी। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी। तो नेक्स्ट टेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारे पास में Text Decoration. ओके, तो इसको डिस्कस कर लेते हैं इस प्रॉपर्टी क्या होती है। This property specify the decoration that can be applied to the text in a block. तो Text Decoration Property को अप्लाई करते हैं हम टेक्स्ट को डेकोरेट करने के लिए। तो देखिए इसको किस तरीके से करेंगे, यहाँ पे मैं इसका सिंटैक्स दिखा देता हूँ आपको।
ये रहा इसका सिंटैक्स। ओके, तो इस तरीके से आप अप्लाई करेंगे, आप लिखेंगे Text Decoration, उसके बाद में वैल्यू दे देंगे। और वैल्यू में क्या क्या वैल्यू हो सकती है, वैल्यू हो सकती है आपके अंडरलाइन, ओवरलाइन, लाइन थ्रू, ब्लिंक या नन। ठीक है, ये हम वैल्यू दे सकते हैं। Text Decoration लिखना है आपको पहले, उसके बाद में वैल्यू इनमें से कोई सी भी आप दे सकते हैं। ओके, तो चलिए जल्दी से इसको भी करके दिखा देता हूँ मैं आपको। तो सपोज जो सिस्टम सॉफ्टवेयर अभी हमने अलाइन करा था, इसी को हम डेकोरेट करना चाहते हैं, मतलब इसको मुझे अंडरलाइन करना है। ठीक है, तो किस तरीके से करेंगे देखिए, इसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पर ऑलरेडी स्टाइल लगा चुके हैं, तो यहीं पे हम Text Decoration Property को अप्लाई कर देंगे। ठीक है, किस तरीके से करेंगे देखिए, मैं करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ तक हमारी हो गई है ये टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी। तो इसके लिए क्या करूँगा मैं, यहाँ पे क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे लिखूंगा मैं Text Decoration, text hyphen decoration. ठीक है, Text Decoration लिख दिया। फिर मैं लगाऊंगा यहाँ पे कॉलन एंड इसके बाद में लिख दूंगा मैं सपोज अंडरलाइन, अंडरलाइन एंड यहाँ पे लगा दूंगा सेमी कॉलन। ठीक है, एंड इसके बाद में डबल कोट क्लोज हो गए हैं। अब मैं इसको सेव कर देता हूँ और इसको मिनिमाइज करके वेब पेज को ओपन करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे अंडरलाइन अप्लाई हो गई है। ठीक है, ये जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है यहाँ पे देखिए अंडरलाइन आ चुकी है। ओके, तो इस तरीके से आप टेक्स्ट को डेकोरेट कर सकते हैं। तो आई होप आपको Text Decoration Property भी समझ में आ गई होगी। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट Text Property को। तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी है कलर। ठीक है, तो Color Property का काम क्या होता है देखिए, this property helps in setting the colours of the text. तो अगर हमें टेक्स्ट के कलर को चेंज करना है तो Color Property को यूज़ करते हैं। ठीक है, इसका यूज ऑलरेडी मैं आपको करके दिखा चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे फिर से मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए इसका सिंटैक्स क्या होगा, यहाँ पे देखिए सिंटैक्स आ गया हमारे सामने। तो सिंटैक्स में क्या है देखिए, कलर लिखेंगे आप, उसके बाद में वैल्यू लिखेंगे। और वैल्यू में क्या हो सकती है देखिए, वैल्यू में आप कलर का नेम लिख सकते हैं डायरेक्टली, जो भी कलर है जो भी आप अप्लाई करना चाहते हैं वो आप लिख देंगे डायरेक्टली, या फिर आप आरजीबी कलर कोड लिख देंगे, कलर के आरजीबी कोड होते हैं वो भी आप लिख सकते हैं, या फिर आप हेक्साडेसिमल कोड भी लिख सकते हैं, कलर्स के हेक्साडेसिमल कोड भी होते हैं, आप चाहो तो वो भी लिख सकते हो। ठीक है, तो सबसे बेस्ट क्या है, कलर का नेम लिख दीजिए डायरेक्टली। ठीक है, तो आपका वो अप्लाई हो जाएगा। ओके, तो चलिए इसको भी करके दिखा देता हूँ आपको जल्दी से। तो देखिए यहाँ पे जो टेक्स्ट है इन पे हमने कलर अप्लाई करा था ब्लू। ठीक है, इसी तरीके से हमें अप्लाई करना होता है Color Property को। क्या करना होगा, हमें स्टाइल लिखना होगा, इसके बाद में क्या करना होगा, हमें जो Color Property है उसका नाम लिखना होगा, और उसके बाद में कलर का नेम। आप चाहो तो ये Color Property और किसी टैग में भी अप्लाई कर सकते हो। सपोज कि मैं इसमें अप्लाई करना चाहता हूँ, ठीक है, तो किस तरीके से करूँगा देखिए, यहाँ पे क्या करूँगा, मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे डबल कोट से पहले, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ कलर। ठीक है, कलर लिख दिया मैंने। इसके बाद मैं कॉलन लगाऊंगा और कॉलन लगाने के बाद मैं कलर का नेम दे दूंगा। सपोज मैं चाहता हूँ यहाँ पे येलो, ठीक है, येलो दे दिया मैंने। इसके बाद में सेमी कॉलन और डबल कोट मेरा ऑलरेडी क्लोज्ड है। ठीक है, सेव कर दूंगा और मैं ओपन करता हूँ डॉक्यूमेंट को। ठीक है, ओपन करता हूँ इसको, तो देखिए यहाँ पे येलो कलर अप्लाई हो गया है। ओके, तो आई होप आप लोगों को Color Property भी समझ में आ गई होगी। अब देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी। तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारे पास है Text Transform। ओके, तो इस प्रॉपर्टी का क्या यूज होता है, देखिए, this property is used to transform the letters in a text into upper case, lower case और capitalize the first letter of each word. मतलब Text Transform Property का यूज करते हैं हम लेटर्स के केस को चेंज करने के लिए, ठीक है। मतलब क्या है, लेटर्स को अगर आपको अपर केस लोअर केस में अगर चेंज करना है तो इसके लिए यूज करेंगे हम Text Transform Property को। ओके, तो देखिए सिंटैक्स में क्या क्या चीज़ें हैं। आप Text Transform लिखेंगे, उसके बाद में वैल्यू देंगे, और वैल्यू क्या क्या हो सकती हैं, आप दे सकते हैं कैपिटलाइज, अपर केस दे सकते हैं, लोअर केस दे सकते हैं, या फिर नन दे सकते हैं, ठीक है। ये वैल्यू आप पास कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। Text Transform लिख के इनमें से कोई सी वैल्यू पास कर सकते हैं। तो इन वैल्यूज़ का मतलब क्या है, देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको क्या क्या मतलब है इन वैल्यूज़ का। देखिए कैपिटलाइज का मतलब है capitalize first letter of each word. मतलब क्या है, अगर आप कैपिटलाइज वैल्यू पास करेंगे तो जितने भी वर्ड होंगे उनका फर्स्ट लेटर जो होगा वो कैपिटल में हो जाएगा। Okay, second upper case. Upper case में क्या होगा, जितने भी लेटर्स होंगे वो सारे के सारे आपके कैपिटल लेटर में डिस्प्ले होंगे, मतलब अपर केस में डिस्प्ले होंगे। ओके, इसके बाद में थर्ड है लोअर केस। इसमें क्या होगा, सारे के सारे लेटर स्मॉल केस में आ जाएंगे, मतलब क्या है, स्मॉल लेटर्स में डिस्प्ले होंगे। ओके, एंड लास्ट है नन। तो इसमें क्या होगा, कोई भी चेंज नहीं होगा, जैसे आपने टेक्स्ट लिखे हैं वैसे ही रहेंगे, उनमें कोई भी चेंज नहीं होगा, मतलब अनअफेक्टेड रहेंगे, कोई भी चेंजेस उसमें नहीं होगा अप्लाई। ओके, तो चलिए इसको भी मैं करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है, जिससे कि आपका कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाए। तो देखिए यहाँ पे पैराग्राफ टैग में मैं इस प्रॉपर्टी को अप्लाई करूंगा, ठीक है। तो किस तरीके से अप्लाई करूंगा मैं करके दिखा देता हूँ आपको। यहाँ तक तो हमारी Color Property अप्लाई हो रही है, इसी के आगे से मैं अप्लाई कर दूंगा Text Transform Property को। मैं यहाँ लिखूंगा टेक्स्ट हाइफन ट्रांसफॉर्म, ठीक है। देखिए ऑलरेडी आ गया है तो मैं एंटर कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ कॉलन लगाऊंगा और यहाँ लिखूंगा कैपिटलाइज, ठीक है। पहले कैपिटलाइज करके दिखा देता हूँ मैं आपको। ये देखिए कैपिटलाइज आ गया है तो एंटर कर देता हूँ, ठीक है, कैपिटलाइज हो गया। इसके बाद मैं यहाँ पे लास्ट में सेमी कॉलन लगा दूंगा। इस फाइल को सेव कर दूंगा कंट्रोल एस से। अब चलते हैं डेस्कटॉप पे और ओपन करते हैं इस वेब पेज को। तो देखिए यहाँ पे जितने भी लेटर्स हैं उनके फर्स्ट लेटर जो है वो सारे के सारे कैपिटल हो गए हैं। देखिए सभी के चेक कीजिए आप, सभी के जो फर्स्ट लेटर हैं वो कैपिटल में आ रहे होंगे, देखिए यहाँ पे, ठीक है। तो ये हमारी कैपिटलाइज प्रॉपर्टी अप्लाई हो गई है। ओके, अभी मैं इस पर अपर केस अप्लाई करके दिखा देता हूँ। देखिए किस तरीके से करेंगे। यहाँ पे कैपिटलाइज की जगह कर देता हूँ मैं अपर केस, ये आ गया अपर केस, एंटर कर देता हूँ, ठीक है। इस तरीके से सेव करता हूँ इसको एंड मिनिमाइज करके दोबारा से ओपन करता हूँ इस वेब पेज को। तो यहाँ पे देखिए सारे के सारे लेटर जो हैं वो हमारे अपर केस में आ गए, मतलब कैपिटल में हो गए हैं। ओके, तो इस तरीके से हम अप्लाई करते हैं Text Transform Property को। तो आई होप आप लोगों को Text Transform Property समझ में आ गई होगी। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी को। तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारी टेक्स्ट शेडो, ठीक है। तो इस प्रॉपर्टी का क्या काम होता है देख लेते हैं। The text shadow property add shadow around the text and this feature may not be supported by all browser. तो मतलब क्या हुआ, टेक्स्ट Shadow Property का यूज करते हैं हम टेक्स्ट की शेडो ऐड करने के लिए। अगर आप चाहते हैं टेक्स्ट की शेडो डिस्प्ले हो तो उसके लिए आप यूज कर सकते हैं टेक्स्ट Shadow Property। ओके, और ये जो प्रॉपर्टी है हो सकता है बहुत सारे ब्राउजर सपोर्ट ना करें, ठीक है। तो अगर आप लोग इस प्रॉपर्टी को अप्लाई करें और वर्क ना करें तो समझ जाना ये ब्राउजर आपका सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो हम भी अभी करके देखेंगे इसको।
ओके, तो पहले इसका सिंटैक्स देख लेते हैं किस तरीके से इसको अप्लाई करते हैं। तो सिंटैक्स आपका ये रहा, देखिए सिंटैक्स में क्या है, आप लिखेंगे टेक्स्ट शैडो, उसके बाद में वैल्यू देंगे, और वैल्यू क्या क्या हो सकती है देखिए, एच शैडो हो सकती है, बी शैडो हो सकती है, ठीक है, या फिर कलर हो सकता है। यहाँ पे देखिए इस तरीके से लगना था, ये रह गया है, यहाँ पे कलर भी हो सकता है, ठीक है, ये अलग है, ये अलग है वैल्यू और ये अलग है, ठीक है, ये तीन वैल्यू हैं, इस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए इनका मतलब क्या है वो भी दिखा देता हूँ आपको। एच शैडो स्पेसिफाई करता है distance of the horizontal shadow, और बी शैडो का मतलब क्या है, B shadow specify the distance of the vertical shadow. अगर आप चाहते हैं वर्टिकल शैडो को अप्लाई करना तो आप करेंगे बी शैडो, ठीक है, तो इसके लिए वर्टिकल शैडो आएगी, मतलब इसका डिस्टेंस सेट हो जाएगा बी शैडो की हेल्प से। एंड लास्ट है colour, colour specify the colour of the shadow, ठीक है, आप चाहते हैं जो शैडो आए उस पर कोई भी कलर आए तो उसके लिए आप स्पेसिफाई कर सकते हैं कलर, ठीक है, आप कलर दे देंगे तो वो कलर में आपकी शैडो डिस्प्ले होगी। ओके, तो चलिए इसको भी प्रैक्टिकली देख लेते हैं। तो यहाँ पे शैडो अप्लाई करने के लिए एक हेडिंग अलग से ले लेता हूँ मैं, यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे ले लेता हूँ सपोज एच टू, ठीक है, एच वन ऑलरेडी लगा रखी है तो एच टू ले लेता हूँ। इसके बाद में यहाँ पे लिख देता हूँ सपोज वेलकम, ठीक है, वेलकम, ठीक है, मैंने वेलकम लिख दिया। इसके बाद मैं एच टू को क्लोज कर देता हूँ मैं यहाँ पे, एच टू क्लोज हो गया मेरा। अब देखिए यहाँ पे अप्लाई करता हूँ टेक्स्ट Shadow Property को। ओके, तो यहाँ पे लिखेंगे स्टाइल, क्योंकि ये अलग टैग है तो यहाँ पे भी हमें स्टाइल लिखना पड़ेगा। स्टाइल लिखने के बाद में इक्वल का साइन लगाएंगे, फिर डबल कोट को स्टार्ट करेंगे, उसके बाद में देंगे यहाँ पे Text Property का नाम। तो हमारी Text Property है टेक्स्ट शैडो, यहाँ लिख देता हूँ टेक्स्ट और मैं लिख देता हूँ शैडो, ठीक है, टेक्स्ट शैडो आ गया, एंटर कर देता हूँ। इसके बाद मैं कॉलन लगाऊंगा और अब मैं दूंगा यहाँ पे वैल्यू। तो हमारी वैल्यूज थी S shadow, B shadow and colour, ठीक है। तो यहाँ पे सपोज एच शैडो दे देता हूँ मैं two pixels, two P X लिख दिया मैंने। इसके बाद में बी शैडो भी टू पिक्सल दे देता हूँ मैं, ठीक है, टू पी एक्स, ठीक है। इसके बाद में कलर सपोज मैं देता हूँ रेड, ओके, ये मैंने सारी वैल्यू यहाँ पे दे दी है। ओके, अब आप ये मत सोचने लगना कि यहाँ पे एस शैडो लिख के फिर आपको यहाँ पे वैल्यू देनी है। आपको एस शैडो लिख के वैल्यू नहीं देनी है, उसकी डायरेक्टली वैल्यू आपको यहाँ पे अप्लाई कर देनी है। जो भी आप एस शैडो की वैल्यू देना चाहते हैं वो यहाँ लिख देंगे, जो बी शैडो की वैल्यू देना चाहते हैं वो यहाँ लिख देंगे, और जो कलर अप्लाई करना चाहते हैं आप शैडो का वो यहाँ पे लिख देंगे। ओके, इस तरीके से हमारा अप्लाई हो गया है। अब कर देते हैं इसको सेव। सेव करने से पहले यहाँ पे डबल कोट को क्लोज कर देते हैं, ठीक है, क्लोज कर दिया। अब इसको सेव करता हूँ कंट्रोल एस से एंड इसको मिनिमाइज करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद मैं इस फाइल को ओपन करता हूँ तो देखिए यहाँ पे शैडो अप्लाई हो गई है। ये देखिए यहाँ पे शैडो आ गई है, जो वेलकम लिखा था उस पर टेक्स्ट शैडो अप्लाई हो गई है। ओके, तो इस तरीके से आप शैडो को अप्लाई कर सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को टेक्स्ट Shadow Property भी समझ में आ गई होगी। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी को। तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारी टेक्स्ट इंडेंट। ओके, तो इस प्रॉपर्टी का क्या यूज होता है इसको भी देख लेते हैं। The text indent property specify the indentation of the first line of a text. Okay, तो टेक्स्ट Indent Property को यूज करते हैं हम जो फर्स्ट लाइन होती है हमारे पैराग्राफ की उसका इंडेंट सेट करने के लिए। मतलब जो फर्स्ट लाइन होगी जहाँ से आपके वेब पेज पे कंटेंट डिस्प्ले होना शुरू होगा तो वो फर्स्ट लाइन कहाँ से होगी। मतलब सपोज कि आप चाहते हैं यहाँ से डिस्प्ले हो या यहाँ से डिस्प्ले हो या इतनी दूर से डिस्प्ले हो, कितना स्पेस यहाँ पे छोड़ के आप लाइन को डिस्प्ले कराना चाहते हैं, उसी को सेट करने के लिए यूज़ करते हैं टेक्स्ट इंडेंट को। ओके, तो इसका सिंटैक्स देख लेते हैं किस तरीके से इसको यूज़ करते हैं। ओके, तो ये रहा इसका सिंटैक्स, ठीक है। देखिए सिंटैक्स में क्या है, सिंटैक्स में दे रखा है टेक्स्ट इंडेंट, ये इस तरीके से आपको लिखना होगा और उसके बाद में वैल्यू देना होगा। वैल्यू में क्या रहेगा, देखिए वैल्यू में रहेगी आपकी लेंथ, ठीक है, और लेंथ क्या होगी पिक्सल्स में या फिर आप परसेंटेज में दे सकते हैं, ठीक है। लेंथ कुछ भी दे सकते हैं आप, जो भी आप देना चाहें न्यूमेरिक वैल्यू वो दे सकते हैं। ओके, तो चलिए इसको प्रैक्टिकली देख लेते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे करते हैं। तो मैं ऐसा करता हूँ, इसको पूरे को हटा देता हूँ, वरना आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। ये सब चीज़ें लिखी हुई जो है मैं इनको हटा देता हूँ, ठीक है। यहाँ से सब चीज़ें हटा देता हूँ, इस वाली लाइन को भी हटा देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर एक पैराग्राफ ले लेता हूँ, सिंपली मैं पी टैग लगाता हूँ, ठीक है। एक पैराग्राफ ले लेता हूँ और पैराग्राफ में ले लेता हूँ suppose hello welcome to my web page. Okay, इतना लिख दिया मैंने, ठीक है। अब इसके बाद मैं एक लाइन और लिख देता हूँ यहाँ पे, पहले बी आर टैग लगा देता हूँ जिससे कि लाइन ब्रेक हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट लाइन में आए, ठीक है। बी आर टैग का आप लोगों का यूज पता ही होगा, ये लाइन को ब्रेक करने के लिए भी होता है। तो यहाँ पे सपोज लिख देता हूँ HTML और इसकी फुल फॉर्म लिख देता हूँ stand for hyper text markup language, ये लिख दिया मैंने, ठीक है। HTML stand for hyper text markup language, इतना लिख दिया। अब देखिए दो लाइन लिख दी है मैंने। अब मैं इसको सेव कर देता हूँ कंट्रोल एस से और पहले इस वेब पेज को ओपन करके दिखा देता हूँ आपको। देखिए ओपन करता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पर दोनों लाइंस आ गई हैं। ओके, अब मैं सेट करता हूँ फर्स्ट लाइन का इंडेंट, ठीक है। तो कैसे करेंगे उसके लिए हम प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं टेक्स्ट इंडेंट, ठीक है। कैसे करेंगे अप्लाई, चलिए देखते हैं। तो टेक्स्ट इंडेंट को अप्लाई करने के लिए पैराग्राफ टैग के अंदर जाता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ स्टाइल, क्योंकि हमें स्टाइल भी अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। और हम लिख देते हैं यहाँ पे टेक्स्ट हाइफन इंडेंट, इंडेंट, ठीक है। और मैं लगाता हूँ यहाँ पे कॉलन और क्या देना है मुझे वैल्यू, ठीक है। सपोज मैं देता हूँ यहाँ पे 40 और देता हूँ परसेंट, ठीक है। इसके बाद सेमी कॉलन लगाऊंगा और यहाँ पे डबल कोट को क्लोज करूंगा। डबल कोट स्टार्ट भी नहीं करी है मैंने, तो स्टार्ट कर देता हूँ यहाँ पे डबल कोट, ठीक है। ये बार बार रह जाती हैं। सेव कर देता हूँ इसको कंट्रोल एस से। इसके बाद मैं वेब पेज को ओपन करके दिखाता हूँ आपको। तो देखिए फर्स्ट लाइन का जो इंडेंट है वो चेंज हो गया, जितना मैंने दिया था उसके अकॉर्डिंग इसने एडजस्ट कर लिया। मैंने 40% दिया था उसके अकॉर्डिंग इसने एडजस्ट कर लिया है, ठीक है। अगर आप कुछ और वैल्यू देंगे तो वो वहाँ तक आएगा, सपोज 30% देंगे तो यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। 20 देंगे तो यहाँ तक आ जाएगा। जो भी आप अपने अकॉर्डिंग चाहते हैं वो वैल्यू दे सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपका इंडेंट फर्स्ट लाइन का सेट हो जाएगा। जो पैराग्राफ होगा उसकी फर्स्ट लाइन का आपका इंडेंट सेट हो जाएगा। तो इस तरीके से हम टेक्स्ट इंडेंट को अप्लाई कर सकते हैं किसी भी वेब पेज में। ओके, तो आई होप आप लोगों को टेक्स्ट इंडेंट भी समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी। तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारी Word Break, ठीक है। तो इस प्रॉपर्टी का यूज होता है, इसको भी देख लेते हैं। The word break property specify the line breaking rules. तो Word Break Property स्पेसिफाई करती है लाइन ब्रेकिंग रूल्स को, ठीक है। किस तरीके से लाइन ब्रेक होंगी उसको ये स्पेसिफाई करती है, ठीक है। चलिए इसको सिंटैक्स की हेल्प से और क्लियरली समझा देता हूँ आपको।
ये देखिए ये रहा इसका सिंटैक्स, ठीक है। तो सिंटैक्स में क्या है, Word Break लिखेंगे आप और उसके बाद में वैल्यू देंगे, ठीक है। और वैल्यू में क्या हो सकती है, नॉर्मल दे सकते हैं आप, ब्रेक ऑल दे सकते हैं, कीप ऑल दे सकते हैं, ओके। और इन तीनों का मतलब क्या है ये भी समझा देता हूँ मैं आपको। देखिए नॉर्मल का मतलब है जैसे वर्ड आपने टाइप करे होंगे वैसे ही रहेंगे, उसी के अकॉर्डिंग वो ब्रेक होंगे, ठीक है, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होगा, ठीक है। नॉर्मल रूल के अकॉर्डिंग वो ब्रेक हो जाएंगे, ओके। नेक्स्ट है ब्रेक ऑल, ठीक है। तो ब्रेक ऑल में देखिए क्या होता है, इसमें जो है लाइन किसी भी करेक्टर से ब्रेक हो सकती है। मतलब क्या है, सपोज आपकी लाइन लिखी हुई है इस तरीके से और मान लो कि जो एंड में करेक्टर आपका यहाँ तक पहुंच रहा है करेक्टर, ठीक है, तो करेक्टर में आपका यहाँ तक पहुंच रहा है, ये सपोज सी तक आ रहा है यहाँ पर लाइन में, और बाकी का टी ई आर नहीं आ पा रहा है, ठीक है। तो ये इतना तो यहाँ पर डिस्प्ले कर देगा, टी आर को नेक्स्ट लाइन में डिस्प्ले करेगा। इसमें ये होता है, मतलब किसी भी करेक्टर पे जहाँ पे लाइन एंड हो रही होगी वहीं से वो लाइन को ब्रेक कर देगा, ठीक है, नेक्स्ट लाइन में शिफ्ट कर देगा बाकी कॉन्टेंट को, ठीक है। तो ये होता है आपका ब्रेक ऑल, ओके। नेक्स्ट है हमारा कीप ऑल। कीप ऑल में क्या होता है, देखिए लाइन जो है हाइफन के साथ में ब्रेक होंगी, मतलब क्या है, कंटेंट सारा रहेगा, मतलब कोई भी वर्ड आपका बीच में से ब्रेक नहीं होगा, लेकिन जब आपकी लाइन ऐसी हो रही होगी, छोटी पड़ रही होगी, तो वहाँ पर हाइफन लग के वो ब्रेक कर देगा उसको। तो चलिए मैं इसको प्रैक्टिकली समझा देता हूँ जिससे कि आपको कॉन्सेप्ट ज़्यादा क्लियर हो जाए। तो चलिए यहाँ पे Word Break Property को अप्लाई करते हैं। तो ये सब मैं हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। और मैंने एक पैराग्राफ कॉपी कर रखा है उसको मैं पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। देखिए मैंने पेस्ट कर दिया है, ठीक है, ये पूरा आ गया है। इसमें थोड़ा सा एंटर दे देता हूँ जिससे कि आपको क्लियरली दिख पाए, ठीक है। ये इस तरीके से मैंने एंटर दे दिया, यहाँ पर भी दे देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दो पैराग्राफ मैंने एंटर करे हैं, एक पैराग्राफ ये है और एक पैराग्राफ ये है, ठीक है। और दोनों ही जगह पे मैंने स्टाइल को अप्लाई कर दिया है। थोड़ा सा इसको प्रॉपर कर देता हूँ, इसमें मिस्टेक्स हैं, ठीक है। यहाँ पर चेक कर लेते हैं, ठीक है। पी स्टाइल, ठीक है, यहाँ पर आएगा इक्वल का साइन, यहाँ इक्वल लगेगा, ठीक है। एंड यहाँ पे डबल कोट स्टार्ट होगी, ठीक है। एंड यहाँ पे लगाएंगे आप सेमी कॉलन, एंड लास्ट में कोटेशन मार्क क्लोज हो जाएंगे, ठीक है। एंड इसी तरीके से इस पैराग्राफ में होगा, ठीक है। यहाँ पे भी चेक कर लेते हैं, यहाँ पे ये ठीक है, यहाँ पे रहेंगे डबल कोट, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे आएगा सेमी कॉलन एंड यहाँ पे डबल कोट क्लोज हो जाएंगे, ठीक है। तो मैं इसको सेव कर देता हूँ, ठीक है। मैंने सेव कर दिया ये। अब मैं आपको वेब पेज को ओपन करके दिखाता हूँ। ये वेब पेज रहा। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट वाले पैराग्राफ में आप चेक कीजिए, टैलेंट यहाँ आया है और एस यहाँ पे आ गया है, ठीक है। उसने जितना यहाँ तक आ सकता था उतना लिया है और जो भी लेटर नहीं आ पा रहा था उसको उसने ब्रेक कर दिया, मतलब लाइन को वहीं से ब्रेक कर दिया है, ठीक है। और सेकंड वाले में देखिए आपका पूरा आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमने रखा था कीप ऑल, ठीक है, हमने लगाया था यहाँ पे कीप ऑल, ठीक है, और ऊपर वाले में लगाया था हमने ब्रेक ऑल, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे इसने ब्रेक कर दिया है और यहाँ पे इसने ब्रेक नहीं करा है, ओके। तो इस तरीके से Word Break Property को अप्लाई करते हैं। तो I hope आप लोगों को Word Break Property भी समझ में आ गई होगी। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी को। तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी है हमारी Line Height, ठीक है। तो इस प्रॉपर्टी का क्या काम होता है इसको देख लेते हैं। So this property is used to specify space between two lines of text. मतलब क्या है, अगर दो लाइन के बीच में आपको स्पेस को एडजस्ट करना है तो आप करेंगे Line Height Property की हेल्प से, ओके। इसका सिंटैक्स चेक कर लेते हैं।
ये रहा इसका सिंटैक्स। ओके, तो सिंटैक्स में क्या है, आप लिखेंगे Line Height और इसका अंदर वैल्यू देंगे, और वैल्यू में क्या क्या वैल्यू हो सकती हैं, नंबर दे सकते हैं आप, लेंथ दे सकते हैं, परसेंटेज दे सकते हैं, नॉर्मल दे सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको भी प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ आपको। तो चलिए यहाँ पे करते हैं। इस पैराग्राफ को मैं हटा देता हूँ और यहाँ पे इस प्रॉपर्टी को हटा के लगा देता हूँ Line Height Property. ओके, यहाँ लिख देता हूँ मैं लाइन, ठीक है, ये आगे Line Height, तो यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। ओके, फिर लगाता हूँ कॉलन, और कॉलन लगाने के बाद देता हूँ हाइट, कितनी हाइट देनी है मुझे, सपोज टेन परसेंट, ठीक है। सेव कर देता हूँ इसको और आप चेक करते हैं वेब पेज को क्या इफेक्ट आया उसके ऊपर। तो यहाँ पे हाइट काफ़ी कम हो गई है, इसलिए देखिए कि लाइन दूसरी लाइन के ऊपर आ रही है, तो मैं हाइट को थोड़ा बढ़ा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं हाइट को बढ़ा देता हूँ, सपोज मैं कर देता हूँ एट्टी परसेंट, ठीक है। अब चेक करते हैं क्या इफेक्ट आएगा। रिफ्रेश करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। देखिए अभी भी कम आ रहा है, और बढ़ा देता हूँ मैं हाइट को, सपोज मैं कर देता हूँ टू हंड्रेड परसेंट। अब रिफ्रेश करता हूँ इस पेज को, ठीक है। देखिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हाइट बढ़ चुकी है, ठीक है, ये काफ़ी हाइट आ गई है, ठीक है। तो ये जो बीच का स्पेस है लाइंस के, इसी को हम कन्वर्ट करने के लिए यूज़ करते हैं Line Height Property को। ओके, तो आई होप आप लोगों को Line Height Property भी समझ में आ गई होगी। तो ये अब हमने डिस्कस कर ली है सारी Text Property जितनी भी आपके बुक में दे रखी है वो सारी डिस्कस कर चुके हैं हम। तो अब हम डिस्कस करेंगे फ़ॉन्ट प्रॉपर्टीज़ को। ओके, तो फ़ॉन्ट प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लंबी हो चुकी है, तो आज के इस वीडियो में इतना ही। बाकी जितनी भी प्रॉपर्टीज़ बची हैं उनको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। So student, that's it for this video. Thanks for watching.